हेलो दोस्तों, कैसे हैं? हम लोग पिछले वीडियो में बनाए थे Parts of Speech का Form classes और Structral words. उस वीडियो में आपसे एक सवाल पूछे थे, आखिर Form classes अपना रूप क्यों बदलते हैं? उसी का आंसर देने के लिए ये वीडियो है दोस्त। आखिर Form classes अपना रूप क्यों बदलते हैं? Why the forms of form classes change, क्यों बदलते हैं? हम लोग अपना रूप क्यों बदलते हैं? हम अपने आप को जिस जगह पर ले जाते हैं उस जगह के हिसाब से अपने आप को बदलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त? अगर आपको साइंस थोड़ा सा भी याद होगा तो हम लोग इसको अनुकूलन पढ़ते थे, एडाप्टेशन पढ़ते हैं। एडाप्टेशन मीन्स what? Any, कोई भी जो जीव जंतु होता है या प्लांट होता है या कोई भी चीज़ होता है, अपने आप को उस जगह के हिसाब से एडजस्ट करने के लिए, अनुकूल बनाने के लिए अपने रूप को बदलता है। ठीक उसी तरह से ये जो शब्द होते हैं, ये शब्द भी अपने आप को उस जगह पर फिट करने के लिए अपना रूप बदलते हैं। तो अब जैसा जगह होगा वैसा उसमें परिवर्तन होगा। क्लियर है? तो अब कैसा कैसा जगह और कैसा कैसा परिवर्तन, अब हम लोग यहां पर ही देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे दोस्त। यहां पर देखिए, सबसे पहले क्या होता है, to form singular to plural और प्लूरल टू सिंगुलर। अगर यहां पर आप सिंगुलर से प्लूरल चाहें या प्लूरल से सिंगुलर चाहें, कोई भी काम करना चाहें, इसमें आपका यूज हो जाता है। जैसे कैट को हम लोग कैट्स लिख सकते हैं, बॉक्स को बॉक्सेस लिख सकते हैं, बॉय को बॉयज लिख सकते हैं। क्लियर है? यानी कि सिंगुलर से प्लूरल बनाना है। गो को गोज लिख सकते हैं, कम को कम्स लिख सकते हैं, रीड को रीड्स लिख सकते हैं। ये क्या है? रीड क्या है? ये हमारा प्लूरल form of verb है। और रीड्स क्या है? सिंगुलर form of verb है। गो क्या है? प्लूरल form of verb है। और गोज क्या है? सिंगुलर form of verb है। क्लियर है? तो इस तरह से हम लोग सिंगुलर से प्लूरल या प्लूरल से सिंगुलर करने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। टू चेंज टेंसेस, टेंस बदलने के लिए दोस्त। अब एक वाक्य यूज करते हैं, टेंस, बिना टेंस के तो कोई वाक्य होता नहीं है दोस्त, ये तो आपको पता है। तो उसका टेंस बदलने के लिए भी हम लोग वर्ड बदलते हैं। जैसे लुक को लुक्स लिख देते हैं, लुक्ड लिख देते हैं, लुकिंग लिख देते हैं। ये सब क्या है? verb form है। V1, V2, V3, V4, V5 आप पढ़े होंगे। उसके लिए हम अलग से आपको एक वीडियो बना के देंगे कैसे बदलता है, किस किस तरह से हम लोग बदलते हैं। ठीक है। गिव को गेव लिखते हैं, गिव्स लिखते हैं, गिवन लिखते हैं, गिविंग लिखते हैं। पांचों form में आप इसको यूज कर सकते हैं। verb का आप यहाँ पर V1, V2, V3, V4, V5 आप चाहें तो सारा बदल सकते हैं। जैसे हम एक आपको लिख के दिखा देते हैं। जैसे मान लो गो है तो गो, वेंट, गॉन, going, goes. ये आपका क्या है, V1 है, ये V2 है, ये V3 है, ये V4 है, ये V5 है। रूप बदल रहा है ना दोस्त, टेंस बदलेंगे। अब टेंस कहाँ कहाँ इस्तेमाल करेंगे, यहाँ लिखते हैं आई गो, यहाँ लिखते हैं you went, यहाँ लिखते हैं I have gone, यहाँ लिखते हैं I am going, यहाँ लिखते हैं सी गोज। जगह बदल रहा है ना दोस्त, उसके हिसाब से मेरा वर्ड भी बदल रहा है। टू form पार्टिसिपल और जिरंड, मतलब पार्टिसिपल बनाने के लिए और जिरंड बनाने के लिए भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। पार्टिसिपल किसको बोलते हैं, जिरंड किसको बोलते हैं, इसके लिए एक अलग से हम वीडियो स्पेसिफिक बना के देंगे दोस्त, क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट सेक्शन है जो किसी वाक्य के अर्थ को कमाल का कर देता है, कमाल का कर देता है दोस्त। जैसे हम आपको एक एग्जाम्पल दें, अगर हम आपको बोलें कि मैंने एक जलते हुए घर को देखा, सोचिए वाक्य कितना मजेदार है। मैंने एक जलते हुए घर को देखा और आपका एक दोस्त बोलता है मैंने एक जला हुआ घर देखा। सोचिए कितना लाजवाब सेंटेंस है। आप देख रहे हैं कि देखिए कितना मस्त लगता है सुन के। मैंने एक जलता हुआ घर देखा, घर देखा। दोस्त इससे रिलेटेड नहीं है, बट ये सेंटेंस इतना अच्छा लगा, हम यहाँ पार्टिसिपल देखे ना, बर्न और बर्न, तो हमको मन किया आपको बता देने का। जान लीजिए बहुत मजेदार सेंटेंस है। और दूसरा वाक्य क्या होगा, राम ने, यहां क्या लिखा हुआ है, जलता हुआ, हम एक लिख रहे हैं जला हुआ, जला हुआ घर देखा, जला हुआ घर देखा। अब देखिए दोनों वाक्य में अंतर क्या, कुछ आपको अंतर समझ में आ रहा है? मैंने एक जलता हुआ घर देखा, राम ने एक जला हुआ घर देखा। जलता हुआ घर देखा मतलब जब मैं वहां से गुजर रहा था तो उस घर में अभी भी आग लगी हुई थी, वो घर जल रहा था, मतलब ये काम अभी हो रहा था उस समय। क्लियर है, वो घर का जलना अभी हो रहा था। जला हुआ घर देखा मतलब राम जब वहां से आ रहा था तो क्या देखा, पूरा घर जल के राख हो चुका था, खत्म हो चुका था, सिर्फ कचड़ा बचा हुआ था उसका। दोनों का ट्रांसलेशन कैसे बनेगा दोस्त, एक बार ट्राई करके देखिए, आपको मजा आएगा बनाने में। अभी हम आपको बना के दिखाते हैं कैसे बनेगा। मैंने एक जलता हुआ घर देखा, तो इसका वर्ड देखिए, सेंटेंस देखिए कैसे बनाएंगे ट्रांसलेशन, आपको ये भी सिखा दिया जाएगा दोस्त। मैंने देखा, सबसे पहले ये तो कचड़ा है, ये कचड़ा है दोस्त। पहले मैंने देखा, इसको बनाइए। इसमें भी देखिए, मैंने, राम ने देखा, इसको बनाना है, ये कचड़ा है दोस्त, ये कचड़ा है। कचड़ा हमेशा लास्ट में यूज होता है। घर में जो काम इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग पहले यूज करते हैं, जो कचरा होता है उसको बाद में। तो पहले मेन क्या है, मैंने देखा, I saw, I saw. यहां राम ने देखा, राम सॉ।
ठीक है, एक जलता हुआ घर, जलता हुआ क्या है दोस्त आपको पता है, और जला हुआ क्या है? दोनों एडजेक्टिव है, लेकिन दोनों verb है दोस्त, दोनों पार्टिसिपल है। एक जलता हुआ प्रेजेंट पार्टिसिपल, जला हुआ पास्ट पार्टिसिपल। ये जब आपको पार्टिसिपल समझाएंगे दोस्तों, बहुत क्लियरली इसको समझाएंगे कैसे यूज करते हैं सेंटेंस में, और कमाल का वाक्य आप बना पाएंगे, जबरदस्त। एक सेंटेंस का खूबसूरती को बढ़ाता है दोस्त ये। जैसे हम लोग खूबसूरत बनने के लिए क्रीम लगाते हैं, स्नो पाउडर लगाते हैं और फिस फिस मारते हैं, उस तरह एक इंग्लिश के सेंटेंस का खूबसूरती को पार्टिसिपल बहुत खूबसूरत बना देता है, जिरंड बहुत खूबसूरत बनाता है दोस्त। जैसे 75 ठो हम लोग चीज यूज करते हैं, 75 चीज में एक चीज ये भी है अंग्रेजी में दोस्त, जो एक वाक्य की खूबसूरती को बढ़ा देता है। I saw अ जलता हुआ घर, जलता मतलब वो काम अभी हो रहा था, तो हम लोग कौन सा लगाएंगे? Present participle, burning, burning house, जलता हुआ घर, a burning house, I saw a burning house. जलता हुआ घर देखा, जला हुआ, यहां देखिए जला हुआ है, यानी काम ऑलरेडी खत्म हो चुका है, यानी कि पास्ट पार्टिसिपल यूज करना है दोस्त। काम जब पूरी तरीके से खत्म हो जाता है तो पास्ट पार्टिसिपल, जब काम चल रहा होता है तो प्रेजेंट पार्टिसिपल। क्लियर है? तो यहां पर क्या यूज करेंगे? पास्ट पार्टिसिपल, जला हुआ घर, I saw a burnt house. यहां जो ये जो है प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी V4 use कर रहे हैं हम लोग। यहां पर क्या यूज कर रहे हैं दोस्त? यहां पर हम लोग V4 use किए, और यहां पर बर्न्ट, बर्न्ट मतलब V3, यानी कि यहां पर V3 use किए दोस्त। देख रहे हैं, burning house V4, burnt house V3। कमाल का वाक्य दोस्त, ठीक है। चलिए, जब उस दिन सिखाएंगे तो और भी बहुत सारा मजेदार मजेदार सेंटेंस सिखाएंगे आपको। अब यहां देखते हैं, बर्न को बर्न्ट, ड्रिंक को ड्रिंकिंग हम लोग इस्तेमाल करने के लिए हम लोग इसका चेंज करते हैं। अगला है टू मेक कंपेरेटिव और सुपरलेटिव। जब हम लोग डिग्री पढ़ते हैं, जैसे मैं तुमसे अच्छा हूं, I am better than you, तुम मुझसे सुंदर हो, you are more beautiful than me. अगर ऐसा हम लोग सेंटेंस लगाते हैं, tall, taller, tallest, bad, worse, worst, ऐसे हम लोग यूज करते हैं, गुड, बेटर, बेस्ट। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, डिग्री को चेंज करने के लिए, उसके इंटेंसिटी को बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, शब्दों को बदलते हैं दोस्त। अगला है पॉजिटिव केस बनाने के लिए। पॉजिटिव केस मतलब आप लोग अधिकार वाला, ये राम का कलम है, it is Ram's pen, या मेरी गाय है, this is my cows. हम लोग जब बनाते हैं पॉजिटिव केस, ठीक है, गर्ल का गर्ल्स, यहां पर लगाते हैं दोस्त एपोस्ट्रोफी एस, बढ़िया से नहीं लगा दोस्त, इसको बढ़िया से लगा दिया। गर्ल का गर्ल्स बना देते हैं, लड़की का लड़की, लड़की का। और जब प्लूरल होता है तो उसका कैसे बनाते हैं, आपको एक चीज सिखा देते हैं यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। जब हम लोग केस बदलते हैं, प्लूरल बनाते हैं, प्लूरल में जब पॉजेसिव केस करते हैं तो कैसे लगता है? जैसे अगर मान लेते हैं यहाँ बॉय लिखा हुआ है तो बॉय का करते हैं तो कैसे लगा देते हैं, बॉयज बना देते हैं। पॉजेसिव केस, ये याद रखिएगा, ये वाला बता रहे हैं आपको, ये वाला बता रहे हैं, ठीक है, इसका यहां बता रहे हैं। बॉय का हम लोग क्या बना देते हैं, बॉयज बना देते हैं। लड़का है तो लड़के का, लड़का का, और जब लड़के रहेगा तो बॉयज रहेगा तो क्या करेंगे, इसका हम लोग कैसे बनाएंगे दोस्त? लड़कों की किताब है तो कैसे बनाएंगे, लड़कों की, तो वहां पर बॉयज लिखते हैं। जब लास्ट में एस लिखा रहता है ना दोस्त, लास्ट में जब एस लिखा रहता है तो इसके ऊपर बाहर में एपोस्ट्रोफी लगाते हैं। क्या लगाते हैं, बाहर में एपोस्ट्रोफी लगाते हैं, एस के बाद लगाते हैं। जब यहां बॉयज लगा रहेगा तो, अब बॉयज नहीं है तो एपोस्ट्रोफी लगा के एस लगाते हैं, और यहां पर क्या लगा देते हैं, एस के बाद लगाते हैं दोस्त। क्लियर है, ध्यान रखिएगा। Noun, एडजेक्टिव, adverb बनाने के लिए जैसे हम लोग काइंड को काइंडनेस बना देते हैं। काइंड क्या है, एडजेक्टिव है, काइंडनेस क्या है, Noun है। Happy, unhappy, slow, slowly, clear, clearly, honest, honesty, याद है ऑनेस्ट क्या है, एडजेक्टिव है, Noun बना देते हैं। बॉय, बॉयहुड, लड़का, लड़कपन, ये सब क्या है, हम लोग उसको Noun बना दिए, उसको एडजेक्टिव बना दिए, adverb बना दिए। तो इन सबको बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्त, शब्दों को बदलते हैं अलग अलग जगह पे इस्तेमाल करने के लिए, तो उसका रूप बदलना पड़ता है हमको। जब रूप बदल रहे हैं तो इन्हीं सब शब्दों का रूप इन्हीं कारणों के लिए बदलते हैं। क्लियर है? अब एक सवाल और है दोस्त, इनका रूप कैसे बदलते हैं? इस वीडियो का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका रूप कैसे बदलते हैं? मतलब जितना भी Form classes हैं इनका रूप, पहला हम लोग क्या पढ़े, Form classes होता है। दूसरा क्या पढ़े, Form classes अपना रूप क्यों बदलते हैं। अगले वीडियो में पढ़ेंगे Form classes अपना रूप कैसे बदलते हैं दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे बदल देते हैं, कोई भी वाक्य कैसे बदल देगा? आपको बदलना होगा तो आप कैसे बदलिएगा खुद को? कपड़ा बदलेंगे, कपड़े का टायर बदल लेंगे, बाल का स्टाइल बदल देंगे, अपना दाढ़ी बना लेंगे, दाढ़ी कटा लेंगे, कोई भी अलग अलग रूप बदल लेंगे, भिखारी का भेष बदल लेंगे, पंडित का भेष बना लेंगे, पुजारी का भेष बना लेंगे, कोई भी कपड़ा बना लेंगे। तो हम लोग अपना रूप बदल रहे हैं। उस तरह से कैसे बदल रहे हैं, कपड़ा चेंज करके वगैरह वगैरह बहुत सारा काम करके। तो आखिर ये सब शब्द अपना रूप कैसे बदल सकते हैं, ये सीखेंगे दोस्त अगले वीडियो में। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका नोट्स ढंग से बनाइएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा और रिवीजन जरूर कीजिएगा दोस्त। चलिए, thank you दोस्त।